Redmi के Note 10 Pro और Pro Max device के लिए MIUI 13 का चाइना वीकली अपडेट का एक लेटेस्ट पोर्ट आ चुका है, जो कि हमारा 22.8.10 लेटेस्ट बीटा पे रन कर रहा है। और आप लोग अक्सर डिमांड करते थे कि भाई इसके लिए चाइना वाला रोम लेके आओ, चाइना वीकली अपडेट लेके आओ, तो फाइनली आ चुका है। और इसे इंस्टॉल किए हुए करीब करीब दो से तीन दिन हो चुके हैं। थोड़ा सा ज़्यादा बिजी चल रहा हूँ आजकल, इसकी वजह से वीडियो थोड़ा लेट आ रहा है। लेकिन हाँ, क्या कुछ यहाँ पे नया रहता है वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और रियली में आपको ये पसंद आने वाला है। और आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ यार लाइक करिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं वीडियो दूँ आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मोडेड रोम का बड़ा एडवांटेज आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे आपको MIUI का डायलर देखने को मिल जाता है, MIUI का मैसेजिंग है, MIUI का कॉन्टैक्ट है, जिसकी वजह से आप कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो, आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर यहाँ पे हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि थर्टी एफ पी एस दिया गया है मैक्स, जो कि अच्छा क्वालिटी में आप रिकॉर्ड कर पाओगे। कैमरे की बात करें तो यहाँ पे आपके पास Redmi का Note 10 Pro हो या फिर Max हो, कोई भी टिंट वाला प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। और लेटेस्ट कैमरा EUI वाला फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लाइका वाला नहीं है, ये नॉर्मल वाला लेटेस्ट EUI है जो कि आपको पसंद आने वाला है और यहाँ पे अच्छे से काम करता है। अगर आप इसे Redmi के Note 10 Pro के अंदर डालोगे तो आपको यहाँ पे 64 देखने को मिलेगा। अगर आप Max के अंदर डालोगे तो यहाँ पे 108 देखने को मिलेगा। तो कंफ्यूज मत होना इससे रिलेटेड। उसके बाद आते हैं सेटिंग के अंदर माई डिवाइस पे। तो यहाँ पे ये अभी की तरफ से मॉडिफाइड किया गया है, पोर्ट किया गया है, जो भी आप समझना चाहते हो समझ लो। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड 12 8 मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच और यहाँ पे आपको प्रीफ का कर्नल वगैरह देखने को मिलता है। बैक आते हैं तो यहाँ पे स्मूथनेस काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर देख सकते हो स्प्रिंगी टाइप का दिखाई दे रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। बाकी यहाँ पे आपको वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन देखने को मिलते हैं जो कि आप यूज कर पाओगे। ऑलवेज ऑन के अंदर जो लिमिटेड रहता है वो यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है, तो आप चाहो तो ऑलवेज ऑन 10 सेकेंड या टाइमिंग वगैरह यहाँ पे यूज कर सकते हो। बाकी बैक की ओर आने पे वही सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है डिस्प्ले, जहाँ पे अगर हम डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे आपका जो डार्क मोड है ना वो मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम लगा है कि काम नहीं कर रहा, जबकि ऑफिशियली ये चीज़ें फिक्स कर दी गई थी हमारे वीकली अपडेट के अंदर और धीरे धीरे स्टेबल वाला जो अपडेट आ रहा है इंडिया में ना उनमें भी फिक्स कर दिया गया है। बट स्टिल इस पोर्ट के अंदर थोड़ी सी कमी रह गई है कि डार्क मोड हमारा इंडिविजुअल ऐप काम नहीं करता। बाकी एंटी फ्लिकर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे रिफ्रेश रेट के ऑप्शन दिए गए हैं जो कि 90, 60 और 120 तीनों है। और यहाँ पे एआई का ऑप्शन है जो कि काम नहीं आने वाला हमारा, लेकिन हाँ यहाँ पे ऑप्शन आपको जो देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पे हम नीचे आते हैं तो साउंड का प्रोफाइल मिल जाएगा जो कि आप यूज कर पाओगे, और हैप्टिक हमारा वर्किंग है। नोटिफिकेशन साइट के अंदर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन ग्रुप का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप नोटिफिकेशन को ग्रुप में डाल सकते हो, जो कि मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। कंट्रोल सेंटर आपको सिंपल देखने को मिलता है सेटिंग के साथ, जहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया, एडिशनल कार्ड और यहाँ पे शो आइटम वगैरह और यहाँ पे स्टेटस बार वगैरह, ये सिंपल आपको दिखाई देता है। यहाँ पे अगर हम आते हैं होम स्क्रीन पे, तो होम स्क्रीन वही आपको देखने को मिलता है, सेम टू सेम चाइना वाला जो कुछ भी फीचर्स है वो सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक्स्ट्रा कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं किया गया, तो बिल्कुल ही ऑफिशियल चाइना वाला लुक यहाँ पे रखा गया है, जो कि आपको अच्छा लगने वाला है। बाकी फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह वर्किंग है। सिक्योरिटी जो कि चाइना में हमें दिखाई देता था वो चीज़ आपको यहाँ पे भी मिल जाता है, जहाँ पे एंटी फ्रॉड का भी एक ऑप्शन मिलता है प्रोटेक्शन का, जहाँ पे आप कॉल से रिलेटेड प्रोटेक्ट कर सकते हो, मैसेज का, ऐप्स का, और यहाँ पे कास्ट स्क्रीन वगैरह का भी कर सकते हो। और ये जो फीचर्स है ना ऐप्स का, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इसे मैं कहूँगा कि भाई आईफोन से पूरा का पूरा कार्बन कॉपी किया गया है, क्योंकि मैंने आईफोन जो यूज़ किया है फोर फाइव मंथ ना, उसमें ये चीज़ें नोटिस की थी और सेम चीज़ें यहाँ पे भी देखने को मिलती है, जो कि मैं आगे आपको दिखाऊंगा कैसे काम करेगा। बाकी कास्ट स्क्रीन से रिलेटेड है, कोई भी अनवांटेड या फिर फेक मैसेज आता है उससे प्रोटेक्ट करेगा, और कॉलिंग वगैरह से भी रिलेटेड ये प्रोटेक्ट करता है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा फीचर्स ऐड किया गया है, जो कि ऑफिशियली MIUI 14 में मिलने वाला है और इस वीकली अपडेट में भी फिलहाल रन कर रहा है। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे बैटरी के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ जैसा मैंने यूज़ किया बैटरी मुझे सही लगा है। एडिशनल के अंदर आपको यहाँ पे लैंग्वेज सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे मल्टी लैंग्वेज का सपोर्ट दे दिया गया है, जबकि ये चाइना के ऊपर बेस्ड है, फिर भी लैंग्वेज को ऐड किया गया है ताकि आपको यूज करने में दिक्कत ना आए। तो ज़्यादा मल्टी लैंग्वेज तो सपोर्ट नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी काफ़ी अच्छे खासा यहाँ पे लैंग्वेज ऐड किए गए हैं। मेमोरी एक्सटेंशन आपको वही सिंपल वाला मिलने वाला है, जो कि आपके फ़ोन के साथ ऑफिशियली मिला है, तो इसमें कुछ ज़्यादा आपको दिखाई नहीं देता। स्पेशल फीचर्स की बात करें हम यहाँ पे तो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब का ऑप्शन, उसके बाद यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो जहाँ पे साइड बार वगैरह ऐड किया गया है, और बाकी ये साइड बार तो आपको पता ही है कि कैसे काम करता है, इसमें ज़्यादा चेंज नहीं है। ऐप्स के अंदर आपको यहाँ पे मिलता है एक सिक्योर मोड। अगर आप इसे ऑन करते हो ना तो कोई भी एपीके आप इंस्टॉल करोगे तो दिक्कत आएगा, पहले आपको परमिशन देना पड़ेगा, यानी यहाँ पे एपीके प्रोटेक्शन को थोड़ा सिक्योर कर देता है। और जो कि मैंने आपको एक बताया एप्लीकेशन थर्ड्स बचाने वाला, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो किस तरीके से काम करता है चलिए मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिखा देता हूँ कैसे काम करता है। तो जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो और लगता है भाई फ़ोन को कि हाँ ये एप्लीकेशन थर्ड पार्टी है और ये आपके फ़ोन को हार्म कर सकता है, तो कुछ इस तरीके से आपको वायरस डिटेक्टर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद आप जैसे यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करोगे ना, ये आपसे परमिशन लेगा कि भाई आप इसे रियली में इंस्टॉल करना चाहते हो या नहीं। तो यहाँ पे कैंसिल और यहाँ पे स्मॉल में दिखाई दे रहा है इंस्टॉल एनीवे।
तो जैसे इस पर टैप कर दोगे ना, ये आपका एम आई अकाउंट वेरीफाई करवाता है और ये जानने की कोशिश करता है कि ये जो फ़ोन आपका रियली में है या फिर आप किसी और के फ़ोन के साथ छेड़छाड़ कर रहे हो। क्योंकि अगर आपके फ़ोन के अंदर एम आई अकाउंट एक्टिवेट है और आपका फ़ोन है तो आपको पता होगा कि एम आई अकाउंट का पासवर्ड क्या है। अदरवाइज कोई फ्रेंड या फैमिली मेम्बर लेता है तो उसे तो ये चीज़ पता नहीं होगी ना। तो यहाँ पे ये वेरीफाई करवाता है एप्लीकेशन इंस्टॉलेशन के टाइम पे, ताकि ये वेरीफाई कर सके कि हाँ रियली में आप ही खुद से अपने फ़ोन के अंदर एप्लीकेशन डाल रहे हो। उसके बाद ही आपका एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल होता है। और ये सेम चीज़ें आईफोन में आपने अगर यूज़ किया है तो नोटिस किया होगा। तो ये चीज़ भाई काफ़ी यहाँ पे इम्प्रूव्ड हो चुका है, जो कि उम्मीद करते हैं कि जल्दी इंडियन यूजर्स को भी मिल जाए तो अच्छा रहेगा, बट स्टिल ये चाइना में ही हमें देखने को मिलता है। अनदर यहाँ पे विजेट सपोर्ट की बात करें तो MIUI 14 वाला विजेट सपोर्ट आपको मिलता है, जहाँ पे एडिट, स्विच और रिमूव का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि कलर के हिसाब से आप यहाँ पे विजेट्स वगैरह सेट कर सकते हो और यहाँ पे एप्लीकेशन के नाम भी डाल सकते हो, लेकिन टोटल अभी फिलहाल चाइना में आ रहा है क्योंकि यहाँ पे चाइना का पोर्ट रोम है। बाकी यहाँ पे प्लस पर टैप करेंगे तो आपको रिकमेंडेशन, कैटेगरी और सर्च का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है। अनदर यहाँ पे आपको एम आई वीडियो प्लेयर देखने को मिलता है, जो कि इंडिया में तो बैन हो चुका है। बाकी अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस रिजल्ट की कि क्या कुछ एक्स्ट्रा दिखाई देता है, तो चलिए चेकआउट करते हैं। यहाँ पे आपको डिवाइस सर्टिफाइड मिलेगा, लेकिन हाँ एक चीज़ का और ध्यान रखना है, इसमें बाय डिफॉल्ट आपको प्ले स्टोर इनेबल नहीं रहता, तो आपको प्ले स्टोर का ए पी के है जो डाउनलोड करके आपको install करना होगा, तब जाके आप जो साइन इन कर पाओगे गूगल के अकाउंट्स वगैरह और यूज़ कर पाओगे। जैसे कि ये रहा मेरे पास प्ले स्टोर, और आप देख सकते हो यहाँ पे ये रीड कर रहा है आपका कि वायरस वगैरह है या नहीं, जो एप्लीकेशन आप डाल रहे हो वो सही है या नहीं। तो इस तरीके से आप ए पी के डाल लेना प्ले स्टोर का, तभी जाके आप प्ले स्टोर यूज कर पाओगे। और हाँ, यहाँ पे सर्टिफाइड रहने वाला है, ऐसा नहीं कि आप अलग से ए पी के डालेंगे तो फिक्स करना पड़ेगा, ये फिक्स रहता है ऑलरेडी। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एल वन का सपोर्ट, जो कि भाई चाइना के अंदर भी फिक्स कर दिया गया। और अंटूटू थोड़ा वीक आया था, लेकिन हाँ कुछ टाइम के यूजेज के बाद थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता है, जो कि सही लगा। बाकी यहाँ पे जो गीकबेंच है ये भी थोड़ा टाइम पहले वीक आया था, लेकिन कुछ टाइम के यूज के बाद ये भी थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी कोई रोम डालो करीब करीब वन से टू डेज यूज करो, तब जाके उसकी अच्छे से डिटेल आपको दिखाई देगा। बाकी यहाँ पे सी पी यू टोटल मैंने हंड्रेड पे डाल के चेक किया तो नॉर्मल यहाँ पे 84 आया है। और गेम टर्बो का यूज जब मैं करता हूँ तो यहाँ पे रियली में ये इम्प्रूव हो जाता है, नॉर्मल आया है। और यहाँ पे आप देखो स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप जो कि 56 पे मैंने लेफ्ट किया, और जब मॉर्निंग में चेक करते हो तो आता है 55, यानी ओनली ऑन 1% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। अनदर यहाँ पे आप देखो ये चार्जिंग स्पीड जो कि 11 मिनट में 19% चार्ज गया है। कभी कभी बोलने में दिक्कत आ रहा है क्योंकि गले में प्रॉब्लम है, तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। अनदर यहाँ पे 21 मिनट 31% गया है।
जो कि ओवरऑल चार्जिंग स्पीड सही देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो गूगल फोटो स्टोरेज है वो भी आपको अनलिमिटेड मिल जाएगा और जो यहाँ पे गेमिंग है वो भी आपका 90 एफ पी एस अनलॉक मिलता है। यानी हर एक काम की चीज़ें यहाँ पे अनलॉक कर दी गई है। और यहाँ पे स्टॉक आपको चाइना वाला रोम भी देखने को मिलता है जिसमें काफ़ी कुछ चीज़ें इंप्रूव कर दी गई है। तो रियली में ये रोम मुझे काफ़ी पसंद आया है और आपको भी ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। लेकिन सम टाइम कहीं कहीं पे जैसे आप सेटिंग ओपन करोगे तो ये जैसे क्विक ओपन हो गया ना, तो सम टाइम आपको हल्का स्लो रिस्पॉन्स फील होता है, जैसे कि आप काफ़ी टाइम बाद फ़ोन यूज करते हो, तो ये हल्का सा एडजस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। अदरवाइज मुझे रोम की तरफ से कोई भी यहाँ पे कमी देखने को नहीं लगी और आपको इसे यूज करने में काफ़ी मज़ा आने वाला है, क्योंकि चाइना का रोम है तो स्मूथनेस काफ़ी लाजवाब मिलेंगे और सारे यूजफुल फीचर्स को भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया है जो कि आपके यूजर एक्सपीरियंस को थोड़ा सा और बेटर कर देगा। और रही बात इंस्टॉलेशन गाइड, तो वही सिंपल और सेम होने वाला है, wipe flash format and reboot. फिर भी आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे आप चेकआउट कर सकते हो और सेम मेथड फॉलो करके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ऑरेंज फॉक्स का यूज करो इस रोम को फ्लैश करने से रिलेटेड, अदरवाइज कोई डिफरेंट यूज करोगे ना तो वहाँ पे कोड का कुछ एरर आ सकता है, तो आप ऑरेंज फॉक्स रिकवरी यूज कर लेना, आसानी से आप फ्लैश कर पाओगे। ठीक है, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक ले गाइस टाटा बाय बाय।